मैं Dr.Rakesh Kumar Lodhi, शासकीय उत्कृष्ट उच्चतर माध्यमिक विद्यालय क्रमांक एक शिवपुरी से। आज हम साझेदार का अवकाश ग्रहण एवं मृत्यु यानी retirement and death of partner topic को लेकर यहाँ प्रस्तुत हुए हैं। हम पहले बात करते हैं साझेदार का अवकाश यानी रिटायरमेंट के बाद के बारे में हम चर्चा करेंगे। अवकाश ग्रहण से आशय क्या है और उसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? जब हम किसी चालू व्यवसाय के साझेदार में से कोई एक या एक से अधिक साझेदार किसी विशेष परिस्थितिवश या किसी विशेष कारण से उस फर्म से अपने संबंध तोड़ता या संबंध विच्छेद करता है, उसे हम साझेदार का अवकाश ग्रहण करना कहते हैं। अब बात आती है कि भाई उसकी आवश्यकता क्यों पड़ी। भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 के अनुसार कोई भी साझेदार साझेदारी संलेख के अनुसार या फर्म के शेष अन्य साझेदारों की अनुमति से फर्म से अलग हो सकता है, परंतु जहां साझेदारी स्वेच्छा से यानी एट will है, तो ऐसी स्थिति में अवकाश ग्रहण करने वाला साझेदार शेष साझेदारों को सिर्फ लिखित में सूचना देकर व्यवसाय से या साझेदारी फर्म से अलग हो सकता है। लेकिन कुछ विशेष परिस्थितियां भी हैं जिनमें साझेदार फर्म से अलग होने का निश्चय करता है। वो परिस्थितियां कौन-कौन सी हैं उन पर अब हम चर्चा करें। सबसे पहले जैसे वृद्धावस्था के कारण यानी बुढ़ापे के कारण भी वो फर्म से अलग हो सकता है। अस्वस्थता के कारण यानी उसका स्वास्थ्य ठीक ना रहता हो, या अन्य साझेदारों से पारस्परिक या सैद्धांतिक रूप से मतभेद हों। चौथी बात हम कहते हैं कि फर्म के अन्य साझेदारों द्वारा कानून सम्मत कार्य न करने के कारण वह साझेदार उस साझेदारी फर्म से अलग हो सकता है।
पांचवा पॉइंट अगर हम कहें, जब व्यवसाय कई वर्षों से हानि में चल रहा हो। अगला पॉइंट हम देखते हैं, जब कोई साझेदार पागल, दिवालिया या देशद्रोही हो गया हो। और आखिरी पॉइंट हम समझा सकते समझ सकते हैं कि फर्म के साझेदारों द्वारा ऐसा कार्य करने पर जो उस व्यवसाय के उद्देश्य से भिन्न हो गया हो, ऐसी स्थिति में साझेदार जो है उस पार्टनरशिप फर्म से अलग हो सकता है। अब बात आती है अवकाश ग्रहण करने संबंधी जो लेखे हैं, यानी जब साझेदार उस पार्टनरशिप फर्म से अलग हो जाता है तो उसके संबंध में हम कौन से अकाउंटिंग रिकॉर्ड रखते हैं जब वो पार्टनर उस फर्म से Retirement लेता है। इनको हमने यहाँ पर छह बिंदुओं के आधार पर बांटा है। पहला बिंदु है शेष साझेदारों के लाभ विभाजन अनुपात व प्राप्ति अनुपात की गणना करना, यानी new profit sharing ratio and gaining ratio of continue partners. जब पार्टनर उस पार्टनरशिप फर्म से अलग हो गया, यानी निवृत्त हो गया, तो शेष साझेदार अपना लाभ विभाजन अनुपात निकालेंगे और गेनिंग रेशियो की गणना करेंगे। इसका पूरा डिटेल हम स्टेप टू स्टेप यानी टू the point अलग अलग हम करेंगे, उसके संबंध में क्या एंट्रियां करेंगे अभी डिटेल में समझते हैं। पहले हम इन बिंदुओं को संक्षिप्त में समझें। ख्याति का लेखा, अकाउंटिंग ऑफ गुडविल। जब साझेदार निवृत्त होगा, रिटायर होगा, तो निश्चित है वो जो ख्याति है उस फर्म की उस समय तक जब वो Retirement ले रहा है तो उसके संबंध में कुछ गुडविल से संबंधित ट्रीटमेंट हम करेंगे, यानी उसका अकाउंटिंग लेखा करेंगे। तीसरा पॉइंट है, सी पॉइंट है, संचय व अवितरित लाभ से संबंधित लेखे, accounting of reserve and undistributed profit.
संचय व अवितरित लाभ के संबंध में कौन-कौन सी एंट्रियां की जाएंगी, उन कंडीशंस को हम यहाँ पर समझेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है संपत्तियों एवं दायित्वों का पुनर्मूल्यांकन, revaluation of assets and liabilities. जब पार्टनर रिटायर हो रहा है तो Retirement के समय वो जब अपना पैसा लेकर जाएगा तो उस समय उस, उस फर्म की संपत्तियां एवं दायित्वों का हमें पुनर्मूल्यांकन करना पड़ेगा, जिसके संबंध में पिछले चैप्टर में हमने बहुत डिटेल में रीवैल्यूएशन अकाउंट का पूरा फॉर्मेट पढ़ा और उसका प्रॉफिट या लॉस का कैलकुलेशन किया हमने। और नेक्स्ट कंडीशन है निवृत्त साझेदार को देय राशि का भुगतान, payment of amount due to retiring partner, यानी जो पार्टनर रिटायर हो रहा है उस समय, Retirement के समय वो कितनी राशि का हकदार है, यानी उस फर्म में उसकी भाग, उस भाग का कितना उसको हम देय राशि का भुगतान करेंगे, इस कैलकुलेशन को हम करेंगे और उसको भुगतान करेंगे उस राशि का। और लास्ट पॉइंट अगर हम देखते हैं तो पूंजी खातों का समायोजन, समायोजन, एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल। जब पार्टनर रिटायर हो गया तो जो शेष यानी जिसको हम कहते हैं कंटिन्यू पार्टनर, वो अपनी पूंजी का एडजस्टमेंट किस प्रकार करेंगे, इन कंडीशंस को हम समझेंगे। यानी ये जो सिक्स पॉइंट हैं इनको डिटेल के रूप में अब हम समझते हैं। अब हम पॉइंट नंबर सेकंड, ख्याति का लेखा यानी अकाउंटिंग ऑफ गुडविल के बारे में डिस्कस करें। साझेदार के अवकाश ग्रहण करने पर या उसकी मृत्यु पर साझेदारी फर्म की ख्याति में से हिस्सा पाने का अधिकार रखता है, क्योंकि फर्म द्वारा कमाई गई ख्याति सभी साझेदारों के प्रयास से संभव हुई है। अब बात ये आती है कि भाई यहाँ पर ख्याति के संबंध में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26, जो कि हमने पिछले चैप्टर में इसके बारे में बहुत डिटेल समझा था, हम उसको दोबारा रिपीट करें कि ख्याति का लेखा पुस्तकों में तभी किया जाना चाहिए जबकि उसके बदले में कैश या उसके इक्विवेलेंट यानी मुद्रा तुल्य में भुगतान किया गया है।
अतः इस कारण केवल क्रय की गई ख्याति का लेखा ही पुस्तकों में किया जाएगा। अब बात आती है, हम पॉइंट फर्स्ट में इसमें जाएं, जब ख्याति खाता पहले से विद्यमान नहीं हो, when goodwill account does not exist, हम इसकी जो एंट्री करेंगे वो करेंगे continue partners capital account debit to retiring partners capital. यहाँ पर जो कंटिन्यू पार्टनर हैं वो गुडविल की अमाउंट को गेनिंग रेशो में एडजस्ट करेंगे। कंडीशन नंबर सेकंड, जब ख्याति खाता पहले से विद्यमान है यानी ऑलरेडी एग्जिस्ट है, तब दो कंडीशंस होंगी। कंडीशन नंबर ए, विद्यमान ख्याति को अपलिखित करना, for writing off existing goodwill, यानी उसकी एंट्री होगी यहाँ old partners capital account debit to goodwill account, और इसको ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में डिवाइड करेंगे या एडजस्ट करेंगे। बी कंडीशन है, अवकाश ग्रहण करने पर अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार की ख्याति के भाग का लेखा, यानी जो पार्टनर रिटायर हुआ है उसके शेयर की गुडविल का हम एडजस्टमेंट करेंगे, तो उसकी जो एंट्री है वो है continue partners capital account debit to retiring partners capital, और इसको भी हम गेनिंग रेशियो में एडजस्ट करेंगे। साझेदार के अवकाश ग्रहण करने पर या किसी साझेदार की मृत्यु के समय यदि फर्म की पुस्तकों में कोई संचय, अवितरित लाभ या लाभ हानि खाते यानी लाभ या विशिष्ट संचय या कोष के बैलेंस बैलेंस शीट में शो हो रहे हैं या उनकी राशि है, तो यह राशि समस्त साझेदारों के पूंजी खातों में पुराने लाभ हानि अनुपात में हस्तांतरित कर दी जाती है। यानी कि उनके जो राशि है फंड्स वगैरह की, वो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ओल्ड रेशो में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। इससे संबंधित एंट्री को हम यहाँ समझते हैं। इसमें कंडीशन नंबर फर्स्ट जो है, संचय, अवितरित लाभ, लाभ हानि खाता यानी क्रेडिट बैलेंस प्रॉफिट, विशेष संचय, स्पेसिफिक रिजर्व या फंड्स को जब हम बांटेंगे तो उसकी जो एंट्री है, reserves and funds account debit, profit and loss account debit, workman compensation fund account debit, investment fluctuation account debit to all partners capital account और ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में डिवाइड इसको हम कर देंगे। और यदि लॉस है यानी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का डेबिट बैलेंस है तो हम इसकी जस्ट अपोजिट एंट्री करेंगे, all partners capital account debit to profit and loss account. इसको भी हम ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में डिवाइड कर देंगे। अब इस प्रकार से हमने दो पॉइंट कंप्लीट किए, एक गुडविल से रिलेटेड ट्रांजैक्शन, दूसरा हमारे रिजर्व एंड अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट से रिलेटेड ट्रांजैक्शन। अब हम थर्ड पॉइंट पर जाते हैं। अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार को दी जाने वाली राशि का भुगतान करने की अनेक विधियाँ प्रचलन में हैं, लेकिन यहाँ पर सबसे अधिक जो महत्वपूर्ण है वो तीन विधि प्रचल हम यहाँ पर लेंगे। पहला है कुल राशि को रोकड़ में देना, यानी टोटल पेमेंट इन कैश। देखिए क्या है कि इस विधि को जब हम प्रयोग में लाते हैं तो अवकाश ग्रहण करने यानी रिटायर रिटायरिंग पार्टनर की को दे राशि का पूर्ण भुगतान एक बार में ही या एक साथ रोकड़ चुकाकर किया जाता है। यदि फर्म के पास पर्याप्त मात्रा में कैश है तो फिर वो एक साथ उसका पेमेंट कर देंगे। उसके एंट्री हम यहाँ पर करेंगे retiring partners capital account debit to cash या बैंक अकाउंट। दूसरी विधि है किस्तों में भुगतान करना। फर्म के पास पर्याप्त रोकड़ न होने के कारण एक साथ कैश पेमेंट करना संभव नहीं हो रहा, तो ऐसी स्थिति में उसके पूंजी खाते के शेष राशि यानी कैपिटल अकाउंट के बैलेंस को उसके लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है।
जिसकी निश्चित किस्तों में भुगतान करने की व्यवस्था की जाती है। जब तक संपूर्ण रकम का भुगतान नहीं हो जाता, तब तक शेष रकम पर एक निश्चित दर से ब्याज दिया जाता है। उस संबंध में हम जो एंट्री करते हैं वो समझें। पूंजी खाते के शेष को ऋण खाते में ट्रांसफ़र करने पर, अंतरित करने पर। Retiring partners capital account debit to retiring partners loan account. उसकी देय राशि को उसके लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया। ब्याज देने पर उस निश्चित राशि जिसको हमने उसके लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र किया, उस पर हम एक निश्चित दर से ब्याज देंगे तो उसकी एंट्री होगी interest account debit to retiring partners loan account. इसके पश्चात एक निश्चित डेट को जब उसका, उसकी किस्त का जो भुगतान किया जाएगा उसकी हम एंट्री करते हैं retiring partners loan account debit to bank और कैश अकाउंट। तीसरी जो विधि है वो वार्षिकी द्वारा भुगतान है, पेमेंट बाय एनुटी। रिटायर होने वाले साझेदार को उसकी देय राशि का भुगतान एनुटी द्वारा भी किया जा सकता है। ऐसी दशा में हम एक एनुटी सस्पेंस अकाउंट खोलते हैं जिसमें रिटायर होने वाले साझेदार को देय राशि जमा कर दी जाती है। इस राशि पर ब्याज भी दिया जाता है तथा प्रतिवर्ष एक पूर्व निश्चित रकम का भुगतान किया जाता है। पूर्ण रकम का भुगतान होने के पूर्व यदि रिटायरिंग पार्टनर की डेथ हो जाती है तो इसे पूंजी लाभ मानते हुए वर्तमान साझेदारों के खातों में उसके लाभ हानि अनुपात में क्रेडिट कर दिया जाता है। यानी कि यदि पूरी राशि का उसको भुगतान नहीं हो पाता, उससे पहले उस रिटायरिंग पार्टनर की डेथ हो जाती है, तो हम उसको कैपिटल प्रॉफिट या कैपिटल गेन मान लेते हैं और साझेदारों के लाभ हानि साझेदारों के पूंजी खातों में उसको लाभ हानि खाते में, लाभ हानि अनुपात में क्रेडिट कर देते हैं। पेमेंट की एंट्री देखिए, उसकी सबसे पहले उसके उसके जो कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेंगे, यानी एंट्री करेंगे हम capital account debit to annuity suspense account. फिर इसके बाद उस पर ब्याज दिया जाएगा, interest account debit to annuity suspense account. इसके बाद उसका इंस्टॉलमेंट यानी किस्त के रूप में उसको जो भुगतान करना है उसकी एंट्री हम करेंगे। Annuity suspense account debit to bank account. इस तरीके से अब हमारे साझेदार के अवकाश ग्रहण से संबंधित जो थ्योरी थी वो कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसके बारे में जो न्यूमेरिकल हैं उनके बारे में डिस्कस अगले वीडियो में करेंगे।